हाँ तो प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है English iq live में। प्यारे बच्चों, आप सभी बच्चों का बहुत दिन से डिमांड आ रहा था कि सर 150 rules of grammar क्यों नहीं ले रहे हो, सर 150 rules of grammar कब स्टार्ट होगा, क्योंकि ये इतना ज्यादा इस सीरीज को आपने प्यार दिया और आप सभी बच्चों का जो सपोर्ट और साथ है तो ये हमें इतना मिल रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले सभी बच्चों का धन्यवाद। और प्यारे बच्चों बिल्कुल जैसे वन आपका रामबाण सीरीज मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ वीवीआई क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, वो इसी तरह से 150 रूल्स भी अब कंटिन्यू होगा, ये हमारा भरोसा और पक्का मैं आपसे वादा करता हूं, ठीक है। अब आपको घबराना नहीं है। तो प्यारे बच्चों 150 rules of grammar का आज की क्लास में प्यारे बच्चों हम लोग यहाँ पे पार्ट 14 देखने वाले। कौन सा पार्ट देखेंगे प्यारे बच्चों? ये पार्ट 14 देखेंगे। और आज की ये 10 से 12 मिनट की वीडियोज, बहुत ज्यादा समय आपसे मैं नहीं लेता हूं, और उसी 10 से 12 मिनट में मैं आपको भरोसा के साथ कह सकता हूं कि यहां से आपको प्यारे बच्चों 2 से 3 मार्क्स पक्के हो जाएंगे। कितने नंबर? क्योंकि आज मैं ऐसा टॉपिक लेकर के आया हूं जहां पे बहुत सारे बच्चे छोड़ के आते हैं। क्या आप सभी बच्चे चाहते हो कि सर हमारा 10 से 12 मिनट का जो समय है उसी 10 से 12 मिनट हमारा 2 से 3 नंबर पक्के हो जाए? और ऐसा टॉपिक लेकर के आया हूं प्यारे बच्चों, काफी महत्वपूर्ण है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके 12वीं के लिए। तो मैं चाहूंगा कि आप सभी बच्चों का जैसा सपोर्ट और साथ मिला, एक बार इस 150 rules of grammar जो आज हमारा पार्ट 14 को अपने सभी व्हाट्सएप, टेलीग्राम जो भी आपके दोस्त है प्यारे बच्चों, मैं आपसे रिक्वेस्ट और विनती करता हूं उसे जरूर से जरूर शेयर करना, और आपका सपोर्ट और साथ ही हमें और मेहनत करने पे, ठीक है, हमें लगता है कि नहीं हमें बच्चों के लिए मेहनत करना है, ठीक है। तो सभी बच्चे मैं यकीन कर उम्मीद है कि आप सभी लोग ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इसे पहुंचाओगे। और जो भी छोटे भाई बहन इस चैनल पर नए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोज को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। प्यारे बच्चों अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो और आप भी चाहते हो कि सर हमें अंतिम समय में कैसे 90% 95% आए, तो प्यारे बच्चों आप हमारा क्रैश कोर्स में जुड़ सकते हो। इस क्रैश कोर्स की सबसे बड़ी विशेषता यह है, इसमें प्यारे बच्चों मैं आपको वन शॉट क्लास देता हूं। वन शॉट क्लास कहने का अर्थ मतलब कि एक क्लास में ही क्या, तो प्यारे बच्चों एक ही क्लास में एक चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। एक क्लास में आपको मैं एक चैप्टर फिनिश करवा देता हूं और इस एक क्लास जो ड्यूरेशन होता है प्यारे बच्चों 40 से 50 मिनट, तो आपके 40 से 50 मिनट आपके चैप्टर फिनिश हो जाएंगे। आपके पास समय ज्यादा नहीं है कि आप 4-4 घंटे एक ही क्लास को करो, आपके पास समय कम है। और मेरा यही रहता है कि हम बच्चों का समय कैसे बचाएं और बच्चों को ज्यादा से ज्यादा कैसे दें, ठीक है। तो आप इस बैच में जुड़ सकते हो, ठीक है। और आज की क्लासेस की जो प्यारे बच्चों पैनल पीडीएफ है, क्या आज की जो क्लासेस की जो ये पैनल पीडीएफ है प्यारे बच्चों, मैं आप सभी बच्चों के इस पैनल पीडीएफ को कहां पे दूंगा, तो अभी सभी बच्चों के लिए पैनल पीडीएफ फ्री है, ठीक है, 150 rules of grammar का, और ये आपको मिलेगा टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप चैनल आप सभी लोग, ठीक है। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए हमारे इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा, मैं आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल का लिंक भेजूंगा, वहां से आप सभी बच्चे जुड़ जाइएगा और अपने दोस्तों को एक बार शेयर जरूर करना प्यारे बच्चों, क्योंकि मैं आप सभी बच्चों के लिए बहुत सारा चीज ऐसे लेकर के आता हूं जिससे कि आपको बहुत ज्यादा फायदा हो, बेनिफिट हो। तो क्या शुरू किया जाए, बोलो यस और नो। शेयर किया या नहीं किया? सभी बच्चों का शेयर होना चाहिए प्यारे बच्चों, जितना ज्यादा शेयर होगा उतना ज्यादा हमें मोटिवेशन मिलता है, जितने ज्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़ेंगे हमारा परिवार मजबूत होगा। तो मैं आपके लिए और बेहतर से बेहतर कॉन्टेंट और बेहतर चीजें प्यारे बच्चे मैं आपको किस फ्री में भी मैं आपको दे पाऊंगा, ठीक है। ये सब सीरीज बहुत ही बेहतरीन है, ठीक है। चले बच्चों, तो आज का जो प्यारे बच्चों हमारा ये पार्ट 14 है, इसमें जो मैं प्यारे बच्चों आपके लिए टॉपिक लेकर के आया हूं, काफी बेहतरीन सा टॉपिक लेकर के आया हूं प्यारे बच्चों, idioms and phrases. Idioms and phrases प्यारे बच्चों, यहां से आपके बोर्ड परीक्षा में, ठीक है, इस क्वेश्चन यहां से आपके बोर्ड परीक्षा में लगभग प्यारे बच्चों, लगभग हम कह सकते हैं कि यहां से आपके बोर्ड परीक्षा में प्यारे बच्चों 2 से 4 ऑब्जेक्टिव जरूर पूछ देते हैं, कई बार ज्यादा भी पूछ देते हैं, ठीक है। तो आज मैं आप सभी बच्चों के लिए, आज सभी बच्चों के लिए 15 वीवीआई लेकर के आया हूं, ठीक है, 15 वीवीआई प्लस मैं इसका हिंदी मीनिंग के अर्थ हिंदी साथ में बताऊंगा, हिंदी मीनिंग साथ में बताऊंगा, जैसे कि आपको क्लास में याद हो जाए और आप एग्जाम में जो है प्यारे बच्चों 2 से 4 नंबर पक्के कर लो, ठीक है। तैयार है सभी बच्चे? चैट बॉक्स में लिखो यस सर हम लोग तैयार हैं। चलो भैया, आप सभी बच्चों के लिए पहला क्वेश्चन हाजिर है, ठीक है। आप सभी बच्चों के लिए पहला क्वेश्चन हाजिर है कि ऑल इन ऑल। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों? ऑल इन ऑल। देखो ऑल इन ऑल का मतलब क्या होता है, अब इसको तुम ब्रेक करके देखोगे, अलग करके देखोगे तो सर ऑल का मतलब होता है सभी, ऑल का मतलब क्या होता है सभी, और इन का मतलब होता है में, तो मतलब सभी में नहीं सर, अगर आप ऐसे करके देखोगे तो गलत हो जाएगा भैया, क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अगर कोई बच्चों को मालूम है तो आप हमें चैट बॉक्स में बता सकते हैं sir A B C D. कोई बच्चों को अगर मालूम है तो आप हमें बताइए कि सर ए होगा, बी होगा या सी होगा या डी होगा। देखो ऑल इन ऑल का अर्थ क्या होता है सर? सर ये तो नहीं होता है, नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता प्यारे बच्चों, ऐसे कतई कभी बोलना भी नहीं है, ठीक है, लोग हंसेंगे आप पे। ऑल इन ऑल का मतलब होता है प्यारे बच्चों सर्वे सर्वा। क्या कह सकते हैं इसे सर? ऑल इन ऑल का मतलब होता है जो सर्वे सर्वा, जो काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है, सब कुछ वही है, कहते हैं ना सब कुछ आप ही हो, होता है ना, कई बार देखे हो गए, ठीक है, जो नए नए लड़के होते हैं, ठीक है, जैसे ही उसकी नई नई कोई मासुका, कोई गर्लफ्रेंड बनती है, क्या बोलती है? जो हो तुम ही हो, सब कुछ तुम ही हो, तुम्हारा मेरे पास जो कुछ भी है उस पर तुम्हारा ही हक है। मतलब सर्वे सर्वा वो किसको दे रहा है? तो वो उसे दे रहा है जो उसकी क्या है, तो जिसकी जो गर्लफ्रेंड है, उसकी जो माशुका है, मतलब उसके उस, उस लड़के के जीवन के लिए वो क्या हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया, मतलब काफी महत्वपूर्ण चीजें, ठीक है। तो वन का क्या हो जाएगा भैया, मतलब सर्वे सर्वा मतलब बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण। आप किसको सब ज्यादा महत्वपूर्ण देते हो? जो बहुत ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो वन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला देखो क्या है, कहते हैं, देखो ये क्वेश्चन आपको पढ़ना, क्वेश्चन लंबा चौड़ा लग रहा है, देखो कुछ नहीं है। पूछा है कि choose the correct alternative for the underlined group of words. यहां पे आपको इस वर्ड्स का अर्थ बताना है, ठीक है, और रेनी डे, ठीक है, इस और रेनी डे का अर्थ बताना है क्या होता है। तुम बोलोगे सर रेनी डे वर्षा वाला दिन, ऐसा होता है क्या? नहीं भैया, रेनी डे मतलब और रेनी डे का वर्षा वाला दिन बिल्कुल भी मतलब नहीं होता है, याद रखिएगा प्यारे बच्चों। और रेनी डे का अर्थ होता है जो मुश्किल, ठीक है, मुश्किल वाला दिन कह सकते हैं, मुश्किल वाला दिन, मुश्किल वाला दिन। और रेनी डे मतलब और डे ऑफ रेनी सीजन नहीं भैया, और डे ऑफ जॉय नहीं, मतलब मुश्किल है तो जॉय, ये जॉय का मतलब क्या होता है? तो सर जॉय का मतलब होता है आनंद या खुशी, आनंद या खुशी। हॉरिबल, हॉरिबल का मतलब होता है सर डरावना, हॉरिबल का मतलब क्या होता है? डरावना। तो कहते हैं ना कि मुश्किल समय के लिए पैसे हमें बचा के रखना चाहिए, ठीक है, मुश्किल समय के लिए। तो और रेनी डे का मतलब होता है और डे इन नीड, या जरूरत के समय भी कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं? और डे इन नीड। प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन देखो क्या है, कहते हैं red letter day. Red letter day, red letter day का मतलब बताओ क्या होता है कोई बच्चा? ये सब क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है प्यारे बच्चों। रेड लेटर डे बताइए तो, रेड लेटर डे का मतलब होता है खास दिन, ठीक है। रेड लेटर डे का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? तो खास दिन, या कह सकते हैं महत्वपूर्ण दिन। और रेड लेटर डे का मतलब क्या होता है? खास दिन या महत्वपूर्ण दिन। कहते हैं ना फर्स्ट डे पहला दिन नहीं है या, और डे ऑफ जॉय नहीं, नहीं, ठीक है। हॉलिडे, हॉलिडे मतलब होता है छुट्टी। एन इंपॉर्टेंट डे मतलब खास दिन, महत्वपूर्ण दिन। थ्री का ऑप्शन नंबर सी। अगला एट वंस, ये जो एट वंस है प्यारे बच्चों, एट वंस, इस एट वंस का मतलब क्या होता है? एट वंस, ठीक है, कहते हैं ना एट वंस, अभी के अभी। क्या? तो प्यारे बच्चों आप सुने होंगे, बोलते हैं ना एट वंस, एट वंस, अभी के अभी, कहते हैं ना अभी के अभी आओ, अभी के अभी मिलो, या अभी तुरंत भी कह सकते हैं, ठीक है, अभी तुरंत क्या कह सकते हैं? अभी तुरंत कह सकते हैं सर। तो एट वंस वन टाइम नहीं भैया, डिफरेंट, डिफरेंट का मतलब तो अलग होता है। आफ्टर सम टाइम कुछ समय, इंस्टेंटली नहीं बोलते इंस्टेंटली आओ, अभी के अभी आओ। एक, एक आप यूट्यूबर या एक जो इंस्टाग्राम पे बहुत ज्यादा फेमस है, नाम जानते हो? नाम जानते हो उसका? थारा भाई जोगिंदर। बहुत सारे बच्चे जानते होंगे थारा भाई जोगिंदर का नाम। कितने बच्चे जानते हो बताओ भैया? जोगिंदर, थारा भाई जोगिंदर। उसका बहुत ज्यादा मीम्स क्या होता है? तो इसका मीम्स वायरल होता है। क्या होता है? तो मीम्स वायरल होता है, नहीं बोलते हैं अभी के अभी, अभी कभी वीडियो डिलीट करो, अगर उसको कोई रोस्ट कर देता है क्या बोलते हैं? अभी के अभी, थारा भाई जोगिंदर, यो जोगिंदर, ऐसे करके सुना होगा। तो मतलब क्या होता है भैया? एट वंस का मतलब होता है अभी के अभी, इंस्टेंटली, अभी तुरंत, है ना, इंस्टेंटली बोलो या अभी तुरंत बोलो। फोर के ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चा? सी हो जाएगा। फोर का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो फोर का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला कहते हैं choose the correct alternative for the underlined group of words. She was determined to finish the project by hook और बाय क्रुक। ये जो अंडरलाइन किया है बाय हुक और बाय क्रुक, इसका अर्थ क्या होता है? बाय हुक और बाय क्रुक सुना है? बाय हुक और बाय क्रुक, ठीक है। तो बाय हुक और बाय क्रुक का मतलब होता है प्यारे बच्चों, बाय हुक और बाय क्रुक मतलब होता है चाहे जैसे भी हो। क्या? चाहे जैसे भी हो, चाहे जैसे चाहे जैसे भी हो, ठीक है, या किसी भी तरह से, नहीं कहते हैं बाय हुक और बाय क्रुक, चाहे जैसे भी हो, किसी भी तरह हो, मुझे नहीं मतलब है, तुम्हें आना है, तुम्हें मिलना है, तुम्हें पढ़ना है, मतलब, मतलब, मतलब क्या हो गया, बाय एनी पॉसिबल मींस, मतलब किसी भी तरीके से, ठीक है, कैसे भी करके आओ और बताओ। अगला बच्चा लुक आफ्टर, ये तो बड़ा आसान है बच्चा, लुक आफ्टर, लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है, तो बच्चा लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, ठीक है। लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है, तो लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, मतलब लुक आफ्टर मतलब क्या, तो टू टेक केयर, देखभाल करना, लुक आफ्टर बोलो या टू टेक केयर बोलो। अगला, this house is an apple of discord, apple of discord, ठीक है, कहते हैं this house is an apple of discord between two brothers, तो ये अंडरलाइन किया हुआ रहेगा एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, इसका अर्थ क्या होता है, तो बच्चा एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड का मतलब होता है झगड़े का वस्तु, क्या, झगड़े का वस्तु या झगड़े का जड़ भी कह सकते हैं। लकी भाग्यशाली नहीं होगा, अनलकी और भाग्यशाली नहीं होगा। अब मैटर ऑफ प्राउड, ये खुशी का झगड़ा का चीज जो है ये गर्व की बात है, नहीं भैया। अब bone, bone of contention, bone of contention का मतलब ये होता है झगड़े का जड़ या झगड़े का वस्तु। सेवन का ऑप्शन नंबर सी। कहते हैं Sonam is the apple, apple of her mother's eye. याद रखिएगा बच्चा, apple of eye, apple of eye का मतलब होता है, एप्पल ऑफ आई, आई का मतलब होता है आंखों का तारा, ठीक है। एप्पल ऑफ आई का मतलब क्या होता है, तो एप्पल ऑफ आई का मतलब होता है बच्चा आंखों का तारा या जो सबसे प्यारा। कहते हैं कि सोनम, ये जो सोनम है ये अपनी मां का क्या है, अपनी मां की आंखों की तारी है, तारा है, ठीक है, सबसे प्यारा है। मतलब जो से जो मां होती है तो वो अपने बच्चे से क्या करती है, बहुत ज्यादा उसका प्यार करती है, बहुत ज्यादा उसका केयर करती है, मतलब वेरी केयरिंग, डियर या एंग्री या ब्रेव। तो बच्चा Sonam is the apple of her mother's eye, मतलब बहुत ज्यादा प्यारी है, डियर है, ठीक है। एट का ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है the leader speech fell flat on audience. Fell flat मतलब होता है बेअसर, ठीक है। फेल फ्लैट का मतलब क्या होता है बच्चा, बेअसर होना, ठीक है। ऑसम नहीं बच्चा, इंप्रेसिव नहीं, यूजफुल नहीं, अनइम्प्रेसिव, ठीक है। अगर आपने कोई भाषण दिया और आदमी लोग सो रहा है, मतलब क्या हो गया, उसका भाषण बेअसर हो गया, इंप्रेसिव नहीं है, अनइम्प्रेसिव है। क्या है, अनइम्प्रेसिव है, है ना, अनइम्प्रेसिव है। नाइन का ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है गिव अप, सुने हो ना, मोटिवेशनल स्पीकर लोग क्या बोलते हैं, इसी का उल्टा एक शब्द होता है नेवर गिव अप, सुने हो, नेवर गिव अप मतलब कभी हार मत मानो, कभी हार मत मानो, कभी हार मत मानो, मतलब नेवर गिव अप, मतलब क्या होता है, कभी हार मत मानो। इसी का उल्टा है गिव अप, मतलब हार मानना, गिव अप हार मानना, क्या हार मानना बच्चा, हार मानना या हार मान लेना। लूज नहीं, लेबर या टू स्टॉप एन एफर्ट या to start a new thing, मतलब टू स्टॉप एन एफर्ट, अपना प्रयास जो है बंद कर देना। स्टॉप, स्टॉप मतलब क्या होता है, बंद कर देना, मतलब तुम हार मान लिए हो, अब तुम प्रयास नहीं कर रहे हो। तो टेन के ऑप्शन नंबर सी। अगला है keep all these books in apple pie order. याद रखिएगा एप्पल पाई ऑर्डर का मतलब होता है सेल्फ। सेल्फ का मतलब क्या होता है, तो सेल्फ का मतलब होता है बच्चा अलमीरा। सेल्फ का मतलब क्या होता है, अलमीरा। तब पाई ऑर्डर का मतलब होता है सजा करके रखना, सजा कर रखना। मम्मी कहती है ना, मम्मी कहती है ना कि बेटा किताब को, कॉपी को, अपना कपड़ा को क्या करो, सजा करके रखो, है ना। तो एप्पल पाई ऑर्डर मतलब किसी चीज को अरेंज करके रखना, इन अरेंज वे। इलेवन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे, इलेवन का ऑप्शन नंबर प्यारे बच्चों बी हो जाएंगे। Ups and downs, ups and downs का मतलब होता है उतार चढ़ाव। क्या होता है बच्चा, उतार चढ़ाव। जीवन, ये हमारा जो जीवन है इसमें उतार चढ़ाव आते हैं। कई बार कई दिन जो हमारा एक साल होता है उस साल में कई दिन हमारे लिए अच्छा होता है, कई दिन हमारे लिए बुरा होता है। तो ये हमारा लाइफ जो है क्या है, गुड और बैड दोनों हमारे साथ एक्सपीरियंस होता है, अनुभव होता है। तो ट्वेल्व के ऑप्शन नंबर क्या है, बी। कहते हैं bed of rose. Bed of rose का मतलब होता है बच्चा फूलों का सेज, ठीक है, क्या होता है, फूलों का सेज, बेड ऑफ रोज, ठीक है, या बेड ऑफ रोजेज, ठीक है, फूलों का सेज मतलब कि क्या है, अच्छा सिचुएशन है। बैड सिचुएशन नहीं भैया, ब्यूटीफुल बेड नहीं भैया, अ ब्यूटीफुल गार्डन नहीं, अ प्लेजेंट सिचुएशन। क्या, अ प्लेजेंट सिचुएशन कहते हैं ना, फूलों का सेज, फूलों का सेज। देखना वो जो हनीमून वाला बेड सब होता है, कौन सा, तो जो हनीमून वाला बेड होता है आपने देखा होगा इस तरह से, उस तरह से वहां पे क्या बना हुआ रहता है, इस तरह से उसका बेड पे इस तरह से गुलाब बना हुआ रहता है, और यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपको रोज वगैरह क्या करता है, बिखेर दिया जाता है, रोज गुलाब का फूल वगैरह रख दिया जाता है, ठीक है, गुलाब का फूल, ठीक है, गुलाब का फूल क्या किया जाता है, तो रख दिया जाता है। तो हनीमून वाला बेड क्या खराब सिचुएशन होता है क्या हनीमून? नहीं भैया, अच्छा होता है, प्लेजेंट होता है, सुखद एहसास होता है। तेरह का ऑप्शन नंबर बी। कहते we want to win this match at any cost. At any cost मतलब किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर, एट एनी कॉस्ट किसी भी कीमत पर, मतलब कि बाय ऑल पॉसिबल अटेम्प्ट, ठीक है, या with hard labour with unfair means, मतलब बाय ऑल पॉसिबल अटेम्प्ट कहते हैं ना, किसी भी कीमत पर वी वांट। अगला है और अंतिम है इन स्पाइट ऑफ, बच्चा in spite of so many difference differences we Indians are one. कहते हैं in spite of, in spite of का मतलब होता है के बावजूद, इन इन स्पाइट ऑफ का मतलब क्या होता है? के बावजूद, मतलब मतलब क्या होता है के बावजूद, मतलब क्या है कि without being affected, with unity, with love, without enmity, मतलब विदाउट बीइंग अफेक्टेड ना, बहुत सारे उतार चढ़ाव है लेकिन उसके बाद भी हम लोग क्या है, एक है, विदाउट बीइंग अफेक्टेड। उसके भी बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव लेकिन उसके अलावा भी हम लोग क्या है, अभी एक है यूनिटी में, ठीक है। तो ये जो प्यारे बच्चों आज की क्लासेस में मैंने आपको 15 इडियम्स एंड फ्रेजेस बताए, ये 15 के 15 काफी वीवीआई हैं, यहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये सब आसान है, इसको बस थोड़ा सा पढ़ लोगे, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे तो आपके लिए आसान रहेगा। और मुझ- उम्मीद है कि आप क्लास अच्छा लगा, क्लास अच्छा लगा कमेंट करके बताइए और अपने दोस्त अपने भाई बहन को शेयर नहीं किए हैं तो एक बार जरूर से जरूर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, बाय।